Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं चिकन पिज़्ज़ा की recipe with readymade base की शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो बेस तो हमारे पास तैयार है, तो अब हम इसके लिए चिकन फिलिंग बना लेंगे। तो इसके लिए 500 चिकन है बोनलेस। ये सिर्फ मैंने वन टेबल स्पून oil डाला है। पिज़्ज़ा का चिकन जो है वो बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं होना चाहिए। तो हम चिकन को अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज नहीं हो जाता। तो देखिए चेंज कलर चेंज हो रहा है चिकन का, तो मैं इसमें अब नमक ऐड कर रही हूँ। टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर दें, ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि ये ड्राई होने वाला है चिकन। तो देखिए इसका कलर कम्प्लीटली चेंज हो गया है। अब हम इसमें चॉप किया हुआ लहसुन ऐड करेंगे, गार्लिक वन टीस्पून। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा चिकन में गार्लिक से। और इसको भी हम चिकन में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब देखिए चिकन अपना कलर पूरा चेंज कर चुका है, तो हम इसमें one teaspoon red chilli powder add करेंगे और one teaspoon black pepper powder यानी काली मिर्ची का पाउडर अच्छे से मिक्स कर देंगे। यह चिकन पिज़्ज़ा जो है वो बहुत ही जल्दी बन जाएगा क्योंकि ऑलरेडी बेस तो बना हुआ ही है और ये चिकन फ्राई करना है और सॉस बनाना है तो बहुत ही जल्दी बन जाएगा। इसके साथ ही में मैंने one teaspoon pizza herbs add किए हैं। ये मिक्स हर्ब्स हैं, ये किसी भी सुपरमार्केट्स में आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो मिक्स हर्ब्स ख़रीदने से बहुत ही आसानी होती है। अलग अलग हर्ब्स मैं कभी भी नहीं ख़रीदती हूँ। अब अच्छे से मिक्स करेंगे। स्टोव की फ्लेम बिल्कुल अब लो कर दी है मैंने। जब से मैंने चिकन डाला था स्टोव की फ्लेम मीडियम थी, अब बिल्कुल लो कर दी है। दो Onion और दो Capsicum को मैंने इस तरह से लंबा लंबा काटा है, ये इसमें मिक्स करेंगे। हमें Onion और Capsicum को पकाना बिल्कुल भी नहीं है, बस जो हमने मसाले ऐड किए हैं उसका थोड़ा सा फ्लेवर इन वेजिटेबल्स में आ जाए, इतना ही हमें इसको मिक्स करना है। देखिए ये बिल्कुल अब क्रंची बाकी है इसका और बिल्कुल थोड़ी सी पकी है। अब स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और फिलिंग को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। और क्योंकि वेजिटेबल्स ऐड किए हैं मैंने तो उनके लिए मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है ये Onion और Capsicum के लिए। अब फिलिंग हमारी तैयार है तो इसे मैं साइड में रख दूंगी। एक पैन ले लेंगे, इसमें थोड़ा सा oil अप्लाई करेंगे। oil अप्लाई करना ज़रूरी है, नहीं तो चिपक जाएगा Pizza base। और इससे जो पिज़्ज़ा बना है ये रेडीमेड पिज़्ज़ा है, थोड़ा सा क्रस्ट हो गया है, यानी कि थोड़ा सा क्रस्ट क्रंची है ज़्यादा। अगर आप उतना क्रंची नहीं पसंद करते तो आप एक तवा रख के उस पर पैन रखें। अब ये देखिए मैंने होममेड pizza बेस इस पर Pizza sauce अच्छे से बेस पर लगा दिया है। Pizza sauce की रेसिपी ऑलरेडी मैं शेयर कर चुकी हूँ अपने channel पे, उसका लिंक मैं शेयर कर दूंगी, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिए। और ये भी Pizza sauce जो है वो भी पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है, पाँच से दस मिनट के लिए। अब उसके ऊपर मैंने चिकन की जो हमने फिलिंग बना के रखी थी वो ऐड कर दी और उसके ऊपर से अब हम as usual pizza cheese add करेंगे। ये ब्रिटानिया का पिज़्ज़ा चीज़ है, इसके ऊपर चीज़ा लिखा हुआ होता है और ये डाल के अब हम पिज़्ज़ा के हर्ब्स ऐड करके एक दस मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर रखेंगे। तो जैसे मैंने कहा, अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं चाहिए पिज़्ज़ा तो एक तवा रख के पैन रखें। देखिए अब चीज़ पिघल गई है, पिज़्ज़ा हमारा तैयार है, इसे निकालेंगे और बाकी के भी पिज़्ज़ा इस तरह से तैयार कर लेंगे। इतने चिकन में पाँच पिज़्ज़ा आसानी से बन गए थे ये साइज़ के। तो टेस्टी Chicken Pizza तैयार है, देख सकते हैं आप कितना टेस्टी लग रहा है और ये कोई भी देखकर ये नहीं कहेगा कि हमने ये घर पर बनाया है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे ये Chicken Pizza की रेसिपी और कैसी लगी मुझसे इंस्टाग्राम से पे इसकी एक पिक्चर ज़रूर शेयर करें। देखिए कितना टेस्टी बना है, तो लाइक ज़रूर करिए वीडियो को और शेयर करिए अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स से और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking channel को ऐसे यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.